नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए ले आया हूं google map की A to Z settings. Google map तो यार हम सभी यूज़ करते हैं, कहीं ट्रैवलिंग करने के लिए यूज़ करें या किसी लोकेशन को फाइंड करने के लिए यूज़ करें, किसी एरियाज में घूमने के लिए यूज़ करें। अगर आप भी google map यूज़ करते हैं, यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको पता नहीं है कि google map के अंदर कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जो काम की है, कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जो फायदेमंद है। अगर आप google map की एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। आज मैं आपको बताने वाला हूं google map की A to Z settings, Google map की ऑल इन वन सेटिंग्स। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास जरूर पहुंचाएं और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, नॉलेजेबल वीडियोस के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। तो आइए देखते हैं आज की ये वीडियो।
दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आपको बताने वाला हूँ google map की ए टू जेड सेटिंग्स। वैसे google map तो आप और हम सभी यूज़ करते हैं, चाहे हम ट्रैवलिंग कर रहे हों, किसी लोकेशन को फाइंड करना हो, कुछ भी करना हो तो google map हम यूज करते हैं। I think जो आईफोन यूज़र्स हैं वो आईफोन का पर्सनल मैप यूज करते हैं, लेकिन एंड्रॉयड के अधिकतर यूज़र्स google map को ही यूज करते हैं। तो अगर आप भी google map यूज करते हैं तो सिंपली आज मैं आपको google map की कुछ ए टू जेड सेटिंग्स बताने वाला हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स बताने वाला हूँ जो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें, लेकिन वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की ये वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दो, दोस्तों इसके लिए आपको जाना है सबसे पहले google map पर। भैया google map के एडजस्ट सेटिंग बताएंगे तो google map पर तो जाना होगा। google map पर हम क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस टाइप से हमारे सामने यहाँ पर आता है। यहाँ आपके सामने जो ये ऊपर वाला एरिया है इसको सर्च बार बोला जाता है, जो आपको सर्चिंग करने में कुछ भी यूज में ली जाती है। भाई हमें ए टू जेड सेटिंग्स जाननी है, ये चीज़ हम यूज में लेते हैं, तो चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपको अपनी प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल पिक्चर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो आपको यहाँ देखने को मिलता है ये टर्न ऑन इनकॉग्निटो मोड है। इसके माध्यम से अगर आप कुछ भी सर्च करते हैं तो वो आपकी सर्च हिस्ट्री के अंदर नहीं आता है। यहाँ आपको आपकी प्रोफाइल दिख जाएगी जो आपने बनाई है google पर। नीचे योर टाइमलाइन आ जाएगी। टाइमलाइन के अंदर आपका वो सभी टाइमलाइन आएगी चाहे जब आप अपने फ़ोन को लेकर कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हो, जैसे आप कहीं गए थे, कहीं आए हो, किस जगह घूम रहे हो, किस समय कहाँ आते क्या आते, वो सब कुछ आपका टाइमलाइन में एक जिस टाइम टू टाइम यहाँ पर ऐड होता चला जाएगा। ये इस व्यक्ति इस जगह पर यहाँ गया है। ये फ्यूचर में आपको अपनी प्राइवेसी के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है कि इन केस अगर आपके पास कुछ ऐसा हो जाता है कि कोई पूछेगा आप कहाँ थे, आपके पास प्रूफ बताओ, तो आप google के टाइमलाइन शेयर करके बता सकते हो कि हाँ ये मैं यहाँ यहाँ घूमने गया था।
वो आप देख सकते हैं। नीचे आपके सामने एक ऑप्शन आता है शेयर लोकेशन का, यहाँ से आप अपने लोकेशन को शेयर कर सकते हैं। जैसे अपने फ्रेंड्स फैमिली में अगर आप अपने लोकेशन शेयर करते हैं तो वो आपको फाइंड कर सकते हैं कि बच्चा कहाँ है, किस जगह पर है। ऑफलाइन मैप के अंदर इन केस अगर आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट एक्सेस नहीं हो रहा है, इंटरनेट नहीं चल रहा है, तो आप ऑफलाइन मैप्स को यूज़ में ले सकते हैं। इससे बेनिफिट ये रहता है कि आपका फ़ोन ऑफलाइन भी कनेक्टेड रहेगा और आप इंटरनेट एक्सेस मतलब मैप को एक्सेस कर सकते हैं। नीचे आपके सामने एक ऑप्शन आता है एड बिजनेस, यहाँ से आप अपना बिजनेस को google पर ऐड कर सकते हैं। नीचे जो इंपॉर्टेंट ऑप्शन है वो है सेटिंग्स का। सेटिंग्स पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आएगा लैंग्वेज का। यहाँ से ऐप का आप, ऐप का लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, कोई सी लैंग्वेज आपको चाहिए वो चेंज कर सकते हैं। लैंग्वेज के बाद में दूसरा ऑप्शन आता है ऑफलाइन मैप सेटिंग्स, जो आपको पहले बता दिया मैंने। नीचे थर्ड ऑप्शन आता है वाईफाई ओनली, अगर आप इस ऐप को वाईफाई के जरिए ही चलाना चाहते हैं वो चेक कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन आता है क्या आप, आप इसकी थीम को लाइट रखना है, डार्क रखना है, वो चेंजेज कर सकते हैं। नीचे आपके सामने आपको घर एंड ऑफिस को ऐड करना है तो वो ऐड कर सकते हैं। और इसके नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ आपको वीडियो सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा। यहाँ से जब भी आप google map पर कोई वीडियोस प्ले करें वो एच डी में आए ना आए वो चेंजेज कर सकते हैं। इसके नीचे एक ऑप्शन आता है यहाँ पर पिन ट्रिप, अगर आप किसी लोकेशन को पिन ट्रिप के जरिए सेट करते हैं तो इन फ्यूचर में कहीं ट्रैवलिंग करेंगे तो आपको फ़ायदा देगा। इसके बाद में नीचे एक ऑप्शन आता है google लोकेशन सेटिंग्स का, यहाँ से आप google के लोकेशन को सेट कर सकते हैं, तो google लोकेशन को चेक कर सकते हैं। पर्सनल कंटेंट के अंदर आपको अपना पर्सनल डेटा कंटेंट यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स देखने को मिलता है, यहाँ से आप एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स को चेक कर पाएंगे। और इसके बाद में नीचे आपके सामने यहाँ पर एक ये एक्यूरेसी टिप देखने को मिलेगी, आपके लोकेशन एक्यूरेट है या नहीं है उसको चेक कर पाएंगे। इसके बाद में google map की हिस्ट्री देखने को मिलती है, आपने क्या सर्च करा है, कहाँ पर गए हैं, वो आपकी हिस्ट्री देखने को मिलती है। अगर आप google map की इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल यूज करते हैं, मतलब किसी भी टाइप की टेस्ला वेस्ला किसी भी टाइप की, तो उसका जो चार्जिंग पॉइंट होता है उसको सेटिंग को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कि टू टाइप है, थ्री टाइप है, क्या है क्या नहीं, आप प्लगइन वो देख सकते हैं। या नोटिफिकेशन का ऑप्शन आएंगे और इधर चैट का ऑप्शन है, या आप किलोमीटर को चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में हैं तो किलोमीटर, बाकी अधिक जगह माइल्स चलता है, मील, तो मील्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे अगर आप जब भी google map को ऑन करना चाहें, हमेशा सैटेलाइट व्यू में आए तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। जब भी google map ऑन करें हमेशा स्केल, फुल स्केल में आए तो इसे ऑफ कर सकते हैं। नेविगेशन सेटिंग्स के लिए यहाँ नेविगेशन सेटिंग्स आ रही है और कुछ इस टाइप की नॉर्मल सेटिंग्स थी। तो ये google map की ए टू जेड सेटिंग है जो आपको देखने को मिली है। I hope अगर आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो thank you watching in this video.